पिछले वीडियो में हमने Extensive रीडिंग शुरू की है और उसके कॉन्सेप्ट, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कस किया। अब हम जो शुरू कर रहे हैं वो है कि Extensive रीडिंग का जो मटेरियल है उसको चुनते हुए हमको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये बच्चों की रीडिंग एबिलिटी से थोड़ा नीचे का लेवल का होना चाहिए ताकि बच्चे कंफर्टेबली पढ़ पाएँ, उनकी स्पीड अच्छी रहे और उनकी जो कॉम्प्रिहेंशन लेवल है वो भी हाई रहे और कॉन्फिडेंस जो है उनमें बढ़े। आ, उसी तरह से मतलब खास करके इंटेंसिव रीडिंग के लिए जो टेक्स्ट प्रिस्क्राइब्ड है उससे लोअर लेवल का होना चाहिए। आ, इसके बेसिकली दो इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स हैं। एक तो ये है कि वर्ड रिकॉग्नाइज करने में उनको एफर्ट नहीं करना पड़ेगा, अपने आप वो इजीली आइडेंटिफाई कर लेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि चूँकि वह फेमिलियरिटी, उनका जो कॉम्पिटेंस लेवल के नीचे का टेक्स्ट होता है तो वो वर्ड्स को चंक्स में देख पाते हैं। जब चंक्स में देखने का आपको याद होगा कि मैंने फास्ट रीडिंग मेथड्स के टाइम में डिस्कस किया था, उससे हमारी स्पीड जो है अपने आप बढ़ जाती है। मटेरियल किस फॉर्मेट में हो सकता है? एक तो ग्रेडेड रीडर्स हैं, कई पब्लिशर ऐसे हैं जो इंटेंसिव रीडिंग के लिए हर क्लास लेवल की सप्लीमेंट्री बुक जो है वो पब्लिश करते हैं। सीबीएसई ने भी रिकमेंड किया है सप्लीमेंट्री रीडर, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में बच्चों में अध्ययन के प्रति रुचि जगाने के लिए, रीडिंग में इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए एक नॉर्मल टेक्स्ट बुक जिसकी इंटेंसिव रीडिंग एक्सपेक्टेड है, उसके अलावा जैसे टेंथ में नाइन्थ में आप देखें सीबीएसई की, तो उन्होंने हिंदी और अंग्रेजी दोनों में लाइटर रीडिंग के लिए शॉर्ट नॉवेलाज उसमें उन्होंने सिलेबस में डाले हुए हैं, छोटे छोटे उपन्यास को और समराइज करके डाला हुआ है। तो ग्रेडेड रीडर्स भी हैं कि पब्लिशर्स उसको निकालते हैं, प्रकाशित करते हैं, तो उसका इस्तेमाल किया जा सकता है जो पहले से निर्धारित है। दूसरा तरीका है कि जो टेक्स्ट बच्चों ने, जैसे सपोज करो रामायण के कोई एपिसोड सिलेबस में है इंटेंसिव रीडिंग में, तो रामायण से जुड़ा हुआ ईजियर लैंग्वेज में कोई Extensive रीडिंग का टेक्स्ट है, सेम टॉपिक पे यदि बच्चा Extensive रीडिंग करता है तो उसके बेनिफिट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि कंटेक्चुअल इन्फॉर्मेशन ज़्यादा होगी, उसकी अंडरस्टैंडिंग और कॉम्प्रिहेंशन ज़्यादा होगी। तीसरी जो इम्पोर्टेंट फॉर्मेट हो सकता है कि हर लैंग्वेज कल्चर में कुछ ऑथेंटिक सोर्सेज हैं, जैसे हिंदी के अखबार का एक अपना फ्लेवर है, अंग्रेजी के अखबार का अपना फ्लेवर है। तो जिस जो भाषा हम सिखाना चाहते हैं, Extensive रीडिंग जिसमें कराना चाहते हैं, उस भाषा के जो ऑथेंटिक मटेरियल है, वहाँ का न्यूज़पेपर, मैगजीन, कल्चरल रिपोर्ट्स, तो उसको यदि पढ़ते हैं, जिसमें उस उस संस्कृति की चीज़ें छुपी हुई हैं। फॉर एग्जांपल यदि फ्रेंच सिखा रहे हैं तो फ्रेंच कल्चर की जो नॉर्मल चीज़ें हैं, वो पढ़ाई जाएँ, उसको ऑथेंटिक मटेरियल कहते हैं। वेब रिसोर्सेज इंटरनेट पे बहुत कुछ अवेलेबल है जो टीचर अपनी मर्ज़ी से ढूंढ करके बच्चों की हेल्प करके बता सकता है Extensive रीडिंग को डेवलप करने के लिए। फिर टीचर स्टोरीज और आर्टिकल्स चुन सकता है, बट चुनते हुए वही बातें ध्यान में रखें कि लेवल क्या हो छोटे छोटे सेक्शंस हों सब सेक्शंस हो ताकि बच्चे कम से कम कुछ सेक्शंस पढ़कर अपने आप में कॉन्फिडेंस फील कर पाएँ। साथ में कुछ एक्टिविटीज़ भी हो सकती हैं Extensive रीडिंग के टाइम में। एक तो स्पीकिंग कंपोनेंट जोड़ा जा सकता है। जैसे बच्चों ने एक सेक्शन पढ़ लिया पंद्रह बीस मिनट, उसके बाद एक दूसरे को इंटरव्यू करें कि भाई तुमने क्या पढ़ा, एक तरीका ये हो सकता है। राइटिंग से जोड़ा जा सकता है कि बच्चे पढ़ लें Extensive रीडिंग में कोई न्यूज़पेपर, मैगजीन या बुक, और उसके बाद उसकी एक रिपोर्ट लिखने के लिए हम बच्चों को कहें। बुक एक्सचेंज की चीज़ें हो सकती हैं, एक क्लास से दूसरी क्लास में चीज़ें जा सकती हैं। बच्चे अपना नेक्स्ट गोल अगली क्लास में वो कितना कवर करेंगे, लिख के प्रेजेंट करेंगे अपनी लर्निंग को कि बोल के प्रेजेंट करेंगे, ये सारे डिसीजंस जो है वो स्टूडेंट्स ले सकते हैं। पहले तो ग्रेडेड मटेरियल से शुरू करते हैं और फिर ऑथेंटिक टेक्स्ट की तरफ जाते हैं। बेसिक बात यह है कि जब लगे कि स्टूडेंट्स की स्पीड घट रही है, इसका मतलब ये है कि उनका जो कॉम्पिटेंस लेवल है वो आ गया है, तो इसका भी हमको ध्यान रखने की ज़रूरत है। स्टूडेंट्स जो है वो अपने रिकॉर्ड के लिए रीडिंग लॉग रख सकते हैं, किस दिन क्या पढ़ा, कितने पेज पढ़ा, उसमें क्या सीखा, वो रिकॉर्ड रख सकते हैं। तो ये अंतर है, समझ लें, रीडिंग लॉग और रीडिंग जर्नल में। रीडिंग लॉग में आप सिंपली रखते हैं कि भाई आज इतने से इतने बजे तक पढ़ा, इतने पेज पढ़ा, ये किताब पढ़ी, ये ऑथर था। रीडिंग जर्नल में आपने उससे क्या सीखा उसका रिकॉर्ड रखते हैं। रिफ्लेक्शन कर सकते हैं, जो आपने सीखा उस पर आप चिंतन कर सकते हैं, और खासकर आपने अपनी रीडिंग के बारे में क्या फील किया, अपनी स्पीड के बारे में, कॉम्प्रिहेंशन के बारे में, जो कुछ भी फील किया आप उसको भी प्रेजेंट कर सकते हैं। उसकी एक जो बुक पढ़ी है तो उसकी रिपोर्ट या समरी प्रेजेंट किया जा सकता है। एक हिस्से को, पूरी को तो नहीं, बस एक हिस्से को रीटेलिंग भी हम करवा सकते हैं। तो ये कुछ तरीके थे। अब असेसमेंट देखो, इंटेंसिव रीडिंग में असेसमेंट पे फोकस, Extensive में पहली बात ये कि असेसमेंट तो होनी ही नहीं चाहिए, लेकिन Extensive रीडिंग जो आप करवा रहे हैं उसका फ़ायदा बच्चों को हो रहा है कि नहीं, ये तो असेस करना ही चाहिए आपको। तो इस पे कोई रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के एक्सरसाइजेज या कोई फॉर्मल असेसमेंट नहीं होती है जैसा कि इंटेंसिव प्रोग्राम में होता है। लेकिन ये है कि आप ग्रेडेड रीडिंग जब करवाते हो, पांचवी के जो बच्चों को चौथी लेवल का टेक्स्ट देते हो और वो देखते हो कि वो पहले पढ़ने में दिक्कत महसूस होती थी और अब दिक्कत नहीं होती है, तो आप गेस कर सकते हो कि भाई इनकी लर्निंग इंप्रूव हुई है। जो वो रीडिंग रिपोर्ट्स बनाते हैं, जर्नल्स दिखाते हैं आपको, बुक प्रेजेंट करते हैं, प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, उससे भी हम इनडायरेक्टली असेस कर सकते हैं। शिक्षक की भूमिका, शिक्षक जो है वो रीडिंग मटेरियल तय करने में हेल्प करता है, उनको ये बताने में हेल्प करता है कि उनके लेवल का मटेरियल है कि नहीं है। इजी बुक से शुरू करता है, वैरायटी का ध्यान रखता है, ख़ासकर उन बच्चों के लिए जो बार बार एक ही तरह का मटेरियल लेके आ जाते हैं। फिर टीचर की एक और भूमिका है कि कितना बच्चा को 20 मिनट में कवर कर लेना चाहिए, स्पेसिफिक गोल्स निर्धारित करने के लिए टाइम देता है और कई बार मॉडल करके दिखाता है, खास करके जब Extensive रीडिंग करिकुलम का पार्ट हो जाए। यदि बच्चे को एग्जैक्ट मीनिंग नहीं पता तो टीचर ओवरलुक करता है, क्योंकि एग्जैक्ट मीनिंग पर्पस भी ही नहीं है। और ऐसा नहीं है कि बीच में बच्चा कहीं अटक गया तो टीचर कूद जाए वहाँ बताना शुरू कर दे। कम से कम इंटरवीन करना है टीचर को, ये उसमें ध्यान रखना है। आ, साथ में प्री रीडिंग एक्टिविटी टीचर कर सकता है ताकि बच्चों को उस पर्टिकुलर टेक्स्ट या बुक में इंटरेस्ट हो, उस कैरेक्टर के बारे में, प्लेसेस, थीम्स, उसके लिए कुछ इंटरेस्ट जनरेशन के कुछ एक्टिविटीज़ कर सकता है। लेकिन टीचर को यह ध्यान रखना है कि क्यूरियोसिटी स्टिमुलेट करने के लिए जितना चाहिए उतना ही इनपुट दे, बच्चों के बदले का काम वो करके ना दे ताकि आ, वो इम्प्रूव कर सकें। स्टूडेंट्स की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। आ, पूरी भूमिका ही उन्हीं की है एक्चुअली, सारा कुछ उन्हीं पर डिपेंड करता है। डिक्शनरी यूज़ नहीं करना है, जहाँ नहीं समझ में आ रहा है वहाँ पर, जैसा मैंने आपको क्लास में एक फ्रेज यूज़ किया था साइट वोकेबलरी, कि आपको शब्द का मतलब नहीं पता बट टेक्स्ट में और वाक्य में वो शब्द जहाँ है उसकी लोकेशन के आधार पर आप उस शब्द का अर्थ गेस कर लेते हो, उसको साइट वोकेबलरी कहते हैं। तो वो भी डेवलप होना ज़रूरी है। उसके लिए ज़रूरी है कि बच्चे Extensive रीडिंग में डिक्शनरी कम से कम इस्तेमाल करें। बच्चे अपना मटेरियल खुद चुने तो बहुत बढ़िया है, अपनी स्पीड रखें। स्टूडेंट्स को जो फ़ायदे हैं, पहला फ़ायदा तो रीडिंग हैबिट बनती है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है, उनका रीडिंग के प्रति रवैया है वो पॉजिटिव होता है, आ, अपने आप को इंडिपेंडेंट और ऑटोनॉमस फील करते हैं और वो समझ सकते हैं कि अलग अलग पर्पसेस से किस तरीके से पढ़ा जाता है, अलग अलग टेक्स्ट में अलग अलग स्ट्रैटेजी कैसे लगाई जा सकती है। और जो उनके चारों रीडिंग मटेरियल है उसके प्रति भी वो जागरूक हो जाते हैं, उनको कैसे एक्सेस करना है मटेरियल को उसके प्रति भी जागरूक हो जाते हैं। और जैसा मैंने कहा उनकी साइट वोकेबलरी बहुत एक्सपैंड हो जाती है गेस कर करके। आ, फिर उनमें एक इंसिडेंटल ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस डेवलप होता है। जैसा मैंने कहा कि ये उद्देश्य नहीं है, इंटेंसिव रीडिंग में उद्देश्य है ग्रामर वोकेबलरी डेवलप करना, लेकिन इसमें इंसिडेंटल ग्रामेटिकल कॉम्पिटेंस जो है वो डेवलप होती है, बैकग्राउंड नॉलेज, कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज डेवलप होती है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन डेवलप होती है, ओवरऑल लैंग्वेज कॉम्पिटेंस भी डेवलप होती है। और आगे के एकेडमिक कोर्सेज के लिए, नेक्स्ट लेवल के लिए वो मेंटली बिल्कुल कॉग्निटिव लेवल पे वो बिल्कुल रेडी होते हैं, लार्ज क्वांटिटीज पढ़ने के लिए तैयार होते हैं। इसके अलावा भी कुछ एडवांटेज हैं। यदि आप इसको रीड राइटिंग और स्पीकिंग से लिंक कर दें तो आप देखें कि इनका ओवरऑल लैंग्वेज कॉम्पिटेंस बढ़ रहा है रीडिंग के अलावा भी। और जैसा कि रिसर्चेज में पता चला है कि Extensive रीडिंग में जो स्टूडेंट्स इंगेज होते हैं आ, उनकी लैंग्वेज स्किल की प्रैक्टिस के लिए जो वॉल्यूम चाहिए टेक्स्ट का वो बढ़ जाता है, उनकी स्पीड और कॉम्प्रिहेंशन लेवल बढ़ जाता है। क्रैशन कहते हैं कि जो लैंग्वेज एक्विजिशन, लिटरेसी डेवलपमेंट दोनों इसमें बढ़ती है, वर्बल मेमोरी बढ़ती है, उनमें इंजॉयमेंट लेवल बढ़ता है, ग्रेटर सक्सेस एकेडमिक लेवल पे फील करते हैं, इंफॉर्मेशन और आइडियाज़ भी उनके एनहांस हो जाते हैं। बट Extensive रीडिंग की कुछ समस्याएँ हैं, कुछ चैलेंजेस भी हैं। पहली बात तो इसको ना एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से सपोर्ट नहीं मिलती है, क्योंकि इसके लिए फिर एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, एक्स्ट्रा एफर्ट चाहिए, और चूँकि इसका ना नंबर लगना है ना कुछ होना है, तो जनरली जो सिस्टम्स हैं वो इसको सपोर्ट नहीं करते हैं। लेकिन स्टडीज़ बताती हैं कि जिन लैंग्वेज, जिन स्टूडेंट्स को Extensive रीडिंग सपोर्ट मिला है, उनकी रीडिंग एक्विजिशन और रीडिंग लैंग्वेज लर्निंग बहुत ज़्यादा इन्हांस हुई है। बट I am sure आपके भी एक्सपीरियंसेस में, मेरे एक्सपीरियंस में तो मुझे याद है कि हमारे यहाँ फॉर्मल करिकुलम में नहीं था, क्योंकि तो शायद टीचर अवेयर नहीं थे, और यदि होते भी तो शायद उनको एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट नहीं मिला था। दूसरी जो समस्या है कि मैंने अभी आपको बताया कि बच्चों के लेवल के टेक्स्ट होने चाहिए, वो टेक्स्ट ही अवेलेबल नहीं होते हैं जनरली हमारे जिस कॉन्टेक्स्ट से मैं और आप आते हैं, तो ना घरों में हमारे लेवल के बच्चों के लेवल का टेक्स्ट अवेलेबल है, ना स्कूलों में लेवल का टेक्स्ट अवेलेबल है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चैलेंज है। अम, फिर बच्चे जो अपनी एक्सपीरियंसेस लिखते हैं, टीचर के लिए पढ़ना बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, क्योंकि टीचर का फोकस तो इंटेंसिव रीडिंग पे है। तो इतने सारे बच्चे यदि अपने एक्सपीरियंसेस लिखते हैं, शेयर करते हैं, रीडिंग जर्नल्स बनाते हैं, रीडिंग लॉग्स बनाते हैं, तो उन सबको पढ़ना और उस पर प्रतिक्रिया देना वो टीचर के लिए बहुत ज़्यादा बर्डनसम काम हो जाता है। साथ ही जिन बच्चे यदि हमारे ऐसे कल्चर से आते हैं जहाँ लिटरेसी पे बहुत फोकस नहीं है, उनको प्लेजर रीडिंग का कॉन्सेप्ट समझाते समझाते वो बड़े हो जाते हैं। जब उनको समझ में आता है तब तक वो फेज उनका निकल चुका होता है। तो टी-, टीचर में तो प्रॉब्लम होती ही है, स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स में भी प्रॉब्लम होती है, उनको सपोर्ट नहीं मिलता है। यदि बच्चा अपनी पसंद से कोई किताब घर में पढ़ भी रहा होता है तो पेरेंट डिस्करेज करते हैं, वो कहते हैं कि भाई टेक्स्ट बुक से क्वेश्चन आएगा उसी पे ध्यान दो, ये तुम क्या फालतू की कॉमिक्स लेकर के या नॉवेल लेकर के बैठे हुए हो। बट बाद में हम रियलाइज़ करते हैं कि वो कितने इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं अपनी मर्जी से पढ़ना। टीचर्स लेवल पे मैंने ऑलरेडी कहा कि वो स्किल बेस्ड प्रोग्राम में ज़्यादा फोकस रखते हैं, जिनमें असेसमेंट होती है और क्लियर कट बेंचमार्क होती है परफॉर्मेंस के। Extensive रीडिंग प्रोग्राम में उतने कंफर्टेबल नहीं होते हैं। उनको पता भी नहीं होता Extensive रीडिंग कराना कैसे है, ग्रेडेड रीडिंग जो प्रोग्राम्स हैं उसको कैसे इस्तेमाल करना है। आ, उनके लिए स्टूडेंट्स के लिए उनके पास एक दो ही टाइप की एक्टिविटी होती है, बार बार वही कराते हैं। इस वजह से भी ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है। और बेसिक उनको ये भी लगता है कि ये टाइम की बर्बादी है, इतना फोकस यदि उन्होंने इंटेंसिव रीडिंग में करवाया होता तो बच्चों के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होता, क्योंकि उनका फोकस सिर्फ एग्ज़ाम पे होता है।
साथ ही लोगों को भी ये लगता है कि कई बार यदि Extensive रीडिंग में बच्चों को ना, चूँकि हम स्पीड पे फोकस रखते हैं तो उनको लगता है कि नंबर ऑफ पेजेस पढ़ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, न कि कॉम्प्रिहेंशन। हालाँकि उसका उद्देश्य है नहीं, लेकिन कई बार जो रिसर्चेज में पता चली है कि स्टूडेंट्स के मन में यही है कि Extensive रीडिंग में जितना ज़्यादा पेज पढ़ लो उतना अच्छा है, तो ये गलत इंप्रेशन भी चला जाता है जो इसका इंटेंट है नहीं। आ, जिनको हमेशा से इंटेंसिव रीडिंग ही करवाई गई है उनको ये एक्सेप्ट करवाना भी बहुत बड़ा चैलेंज है कि एक्चुअली Extensive रीडिंग भी रीडिंग स्किल इंप्रूव करने का बहुत क्रूशियल तरीका है। तो I hope कि आपको Extensive रीडिंग के डिफरेंट डायमेंशंस आपको समझ में आ गए होंगे कि ये होता क्या है, कैसे यूज़ करते हैं, कैसे मटेरियल चुनते हैं, क्या इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं।